रहे हैं, मुर्गी पालन भी कर रहे हैं, बकरी पालन भी कर रहे हैं और मछली पालन भी। सबसे बेहतर इसमें कौन सा लग रहा है? जो हमारे बंगाल जो देसी नस्ल की बकरियां हैं, इसी का चुनाव ही क्यों किए हैं आप? कर रहे हैं मछली पालन, मुर्गी पालन, बकरी पालन, इन तीनों से कितना पैसा कमा लेते हैं महीने?
करके ये थोड़ा समझाइए। हिम्मत मत का बताएं।
खोना अभी बहुत आगे जाना है, हिम्मत मत खोना, अभी बहुत आगे जाना है। जिन्होंने कहा था तेरे बस की बात नहीं, उन्हें भी करके दिखलाना है। दोस्तों नमस्कार, मैं विकास कुमार सिंह एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं Uttar Pradesh की धरती से। Uttar Pradesh के अभी गोरखपुर में उपस्थित है और यहां पर आप सभी को दिखाने वाले हैं integrated farming. यहां पे देख सकते हैं कि मुर्गी पालन भी हो रहा है और मछली पालन भी हो रहा है और बकरी पालन भी हो रहा है। हम ये सारे चीजों पर चर्चा करने वाले हैं और यहाँ के जो किसान भाई हैं उनसे आप सभी को मिलाने वाले हैं और बातचीत करने वाले हैं और वन बाय वन जानकारी लेने का प्रयास करने वाले हैं। तो चलिए बातचीत करते हैं, समझते हैं। बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। हमारे दर्शकों को एक छोटा सा परिचय पहले दे दीजिएगा।
सर आपका भी स्वागत है हमारे गोरखपुर में, हमारे फार्म पे। हमारा परिचय सर चंद्रेश मौर्य, ग्राम सभा लालपुर टीकर और खोराबार क्षेत्र में पड़ता है।
जी, ये शुरुआत सर इतना व्यवस्थित ढंग से आप कर रहे हैं, मुर्गी पालन, मछली पालन और यहाँ पे आप बकरी पालन भी कर रहे हैं, तो ये शुरुआत कब हुआ और कैसे शुरुआत हुआ, ये थोड़ा सा हमारे दर्शकों को बताएं सर।
जी। ये शुरुआत सर हमारा 3 साल पहले हुआ और हम लोग पहले सब परदेसी हैं, बाहर में करते करते मतलब कुछ अंदाज आया कि घर पे भी कुछ काम किया जाए, हमेशा बाहर रहने का कितना दिन कोई करेगा।
जी।
उसके बाद हम लोग यहाँ पे काम शुरू किए हैं घर पे।
तो यहाँ पे आप काम शुरू किए तो सबसे पहले सर शुरुआत कौन से चीज़ से आप शुरुआत किए थे? जैसे मुर्गी पालन शुरुआत किए थे या मछली का शुरुआत किए थे या फिर बकरी का शुरुआत किए थे?
शुरुआत में सब हम लोग मछली और उस मुर्गी से शुरू किए थे।
मछली और मुर्गी से शुरुआत किए थे।
हाँ जी।
अच्छा अच्छा, तो उसके बाद सर ये जो है सफ़र कितने दिनों का मैंने अभी तक आपका कट चुका है?
सर हमारा तीसरा साल चल रहा है।
तीसरा साल चल रहा है।
तीसरे साल में जो मतलब फार्म का बनाना और पालना तीनों है।
तो आप कहीं बाहर में रहते थे क्या इससे पहले?
जी।
कहाँ रहते थे सर?
हम कर्नाटक में रहते थे।
कर्नाटका में रहते थे।
जी।
अच्छा, कर्नाटका से फिर आपको ये कैसे ख्याल हुआ कि इस तरीके का फार्म अपने व्यवस्थित ढंग से अपने घर में जा कर के, गांव में जा कर के इस तरीके से किया जाए, ये कैसे आपको सुझाव मिला, कहाँ से मिला, ये थोड़ा समझाइए हमारे दर्शकों को।
ख्याल सर हमारे सब पूरा ख्याल है हमारे बड़े भैया का है, जो बाहर में हो विदेश में है।
जी।
उनका ख्याल था कि मतलब सब लोग बाहर ही कमाएंगे, कोई भाई मतलब घर पे भी करे, तो मतलब उनका वही था कि मतलब यहाँ पे फार्म खोल दिए और हम वहाँ से चले आए, वो अपने बाहर में ही हैं।
अच्छा अच्छा, जो शुरुआत किए इन सारे चीज़ों को आप मैनेजमेंट कर रहे हैं, ये कितने जगह में आपका फॉर्म बना हुआ है सर?
ये फॉर्म जो बना हुआ है सर, फार्म वाला एरिया 14 कट्ठे का है और बगल में 14 कट्ठा है। जी।
अच्छा, बगल में ये जो खाली जमीन भी है 14 कट्ठे का है और 14 कट्ठे ये है, तो ये एक एकड़ टोटल बोल रहे हैं?
टोटल 1 एकड़ है। जी जी। फार्म वाला। जी।
एक एकड़ कितने कट्ठे का यहाँ पे होता है?
1 एकड़ होता है 30 कट्ठे का।
30 कट्ठे का एक एकड़ होता है।
जी।
अच्छा, हमारे यहाँ बिहार में लोग 22 कट्ठे का एक एकड़ बोलते हैं।
नहीं, यहाँ पे 30 कट्ठे
अच्छा, यहाँ पे कट्ठे छोटा है क्या?
नहीं, वही 3 डिसमिल का।
3 डिसमिल, हमारे यहाँ 4.5 डिसमिल है, इसलिए थोड़ा ज़्यादा हो जा रहा है, है ना।
जी।
अच्छा ये बताइए सर, ये सारा चीज़ आप खुद से मैनेजमेंट कर रहे हैं, मुर्गी पालन भी कर रहे हैं, बकरी पालन भी कर रहे हैं और मछली पालन भी, सबसे बेहतर इसमें कौन सा लग रहा है जो हमारे किसान भाई जो इस सामने से इस वीडियो को देख रहे हैं उनके लिए कौन सा बेहतर होगा शुरुआती दौर में खास तौर पे?
इसमें शुरुआती दौर में सबसे बेहतर है मुर्गी पे काम करना, जो कि मतलब शुरू करने के 2 ही महीने बाद कुछ इनकम शुरू हो जाएगा और ये इनकम धीरे धीरे चलता रहेगा।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद अपना कोई भी काम आप बढ़ा सकते हैं। मछली करेंगे तो साल भर बाद, बकरी करेंगे तो 2 साल बाद।
हम्म
मुर्गी एक ऐसी चीज़ है जो मतलब आप 2 महीने के बाद से कुछ सेलिंग शुरू करेंगे और 2 महीने से सेलिंग करेंगे मुर्गे का, और बीच बीच में मतलब आप मुर्गी भी सेल कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म
और जब अंडा देना शुरू हो जाएगा तो आप एक छोटा किराना स्टोर की तरह हमेशा आपका चलता रहेगा।
हम्म में जी।
बकरी फार्म में सर शुरुआत करने में मान के चलिए अगर कोई बाहर से इन्वेस्ट कर रहे हैं तब तो ठीक है, अगर यहीं से करके करना है तो बकरी पालन में सबसे मूल चीज़ है कि मतलब इनकम आने में टाइम लगता है।
हम्म हम्म हम्म
बकरी पालन तो है एक बहुत बढ़िया चीज़ जो मतलब काफ़ी मुनाफा वाला चीज़ है।
हम्म
आप चरा करके भी वैसे भी आप डबल तिबल पैसा कमा सकते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा टाइम देना पड़ेगा।
हम्म टाइम देना पड़ेगा।
हाँ, इसमें टाइम देना पड़ेगा, मान के कम से कम 1.5 साल।
हम्म
उसके बाद बकरी फार्म में मान के चलिए जैसे बच्चे आएंगे, बड़े होंगे, बिकेंगे, तभी आपका इनकम शुरू होगा।
हम्म हम्म
इसके लिए सर इसमें थोड़ा टाइम लगता है, इसके लिए इसे लास्ट में करें या मतलब मुर्गी के बाद में शुरू करें, सही है।
हम्म हम्म। अच्छा, मुर्गी पालन सर आप सबसे पहले शुरुआत किए, अच्छा उसके बाद फिर बकरी आप डालें, तो कितने मुर्गियां उस समय लाए थे और कितने बकरियां फिर उसके दोबारा में आप डालें?
शुरुआत में तो हम लोग सर शुरू किए थे 100 बच्चे से मुर्गी का, उसके बाद 100 पालने के बाद फिर 200 बच्चा डाला गया, उसके बाद 600 बच्चा डाला गया, उसके बाद हम लोग फिर बकरी शुरू किए उसको बेचने के बाद।
हम्म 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 हम्म।
जी,
बकरी कौन सा नस्ल का शुरुआत किए सर?
देसी बकरी।
देसी बकरी।
जी।
अच्छा, लेकर के किए कि ऐसे ही शुरुआत किए सर?
देखिए सर, अगर कोई भी काम बिना जानकारी का करेंगे तो उसमें नुकसान होने का चांस ज़्यादा है, इसलिए कोई भी काम करने से पहले उसकी जानकारी लेना ज़रूरी है।
हम्म जी,
उसी तरह हम भी जानकारी लिए हुए हैं, ट्रेनिंग लिए हुए हैं।
ट्रेनिंग ले करके करना चाहिए। ब्लैक बंगाल जो देसी नस्ल की बकरियां हैं, इसी का चुनाव ही क्यों किए हैं आप सर, ये थोड़ा समझाइए हमारे किसान भाइयों को।
देखिए सर, शुरुआत में हम देसी बकरी का ब्लैक बंगाल का इसलिए शुरुआत किए हैं कि ये लोकल बकरी है और ये हमारे वातावरण में और इस जगह पे इसकी सेलिंग मार्केटिंग दोनों भी सही है, कर भी सकते हैं और खिलाने पिलाने का भी कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म जी।
सब बाहर से भी चल लेते हैं, अंदर का भी खाते हैं और बच्चे भी 2-3 बच्चे 2-3 बच्चे हमेशा देते रहते हैं सर।
हम्म
इसमें वृद्धि ज़्यादा है।
हम्म।
जी।
अच्छा, अभी आपके पास कितने बकरियां हैं टोटल सर?
हमारे पास टोटल इस समय शायद 22 फीमेल है, 8 मेल है, छोटा बड़ा।
22 फीमेल है और 8 मेल है आपके पास अभी है।
जी जी।
तो ये इतने सारे जो अभी है आपके पास, ये इसमें से कुछ सेल किए हैं या फिर अभी तक आप बढ़ा ही रहे हैं?
अभी तो हमारा मतलब काम उसमें चल रहा है, अभी बढ़ा रहे हैं, सेलिंग नहीं किए हैं, लेकिन आने वाला जो होली है उसमें हमारे कुछ बकरे जो है तैयार हो चुके हैं, होने वाले हैं, उसी को हम सेल करेंगे।
हम्म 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 हम्म
उसके बाद अपना बकरी से काम चलाते रहेंगे, बीच बीच में बकरा सेल करते रहेंगे जो भी खसी रहेगा, और अपना बाकी bakri रखेंगे।
हम्म। तो बकरी बकरी bakri का काम करते हुए सर कितना समय आपका गुजर चुका?
इसमें हमारा साल दूसरा साल चल रहा है, अभी दूसरा शुरुआत हुआ है।
दूसरा साल आपका चल रहा, शुरुआत हुआ है, तो अब आपको लग रहा है कि कुछ इनकम इसमें हो सकता है।
शुरुआत हुआ जी जी। अब
अच्छा जी, होली में आप कुछ सेल करेंगे तो कुछ आपका इनकम शुरुआत होगा। अच्छा, मुर्गियां कितने हैं अभी आपके पास सर?
मुर्गियाँ अभी टोटल हमारे पास 600 के आसपास हैं सर लगभग, मुर्गी मुर्गा मेरा करके जी।
600 अभी मुर्गियां हैं आपके पास। अच्छा, मुर्गी और मुर्गा मिला करके 600 हैं। अच्छा, बकरियां इतने हैं, तो कुछ बीमारी वगैरह भी कोई ऐसा देखने को मिलता है क्या सर?
इसमें कुछ खास बीमारी नहीं है bakri में, वही मान के चलिए कभी कभी इनको लूज मोशन होता है और खाती कम है, बाकी इनका डिवार्मिंग ज़रूरी है। जी जी
डिवार्मिंग जरूरी है, डिवार्मिंग समय समय पर करना ये जरूरी है।
जी
अच्छा, देसी में सर वैक्सीन करना भी लोग कहते हैं कि बकरी पालन में आज के समय में वैक्सीन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जो वैक्सीन किसान भाई नहीं करते हैं उनको काफ़ी नुकसान का सामना करना पड़ता है सर, तो इसके बारे में थोड़ा सा बताइए हमारे दर्शकों।
जी सर, अगर आप वैक्सीन किए हुए हैं, टीका लगा हुआ है, तो आने वाली बीमारी से आप बच सकते हैं, क्योंकि बीमारी आपकी बकरियों में नहीं आएगा।
जी।
वैक्सीन नहीं लगाए हैं, बीमारी आने का कोई बता के तो आएगा नहीं, आएगा तो नुकसान कर सकते हैं, नुकसान हो जाएगा। इसलिए वैक्सीन लगाना ज़रूरी है। जो भी उसका PPR है, FMD है, 80+TT है, उसको लगाना ज़रूरी है। जी
ये जानना चाहेंगे कि इन सारे चीज़ों से आप तीनों चीज़ मिला करके कर रहे हैं, मछली पालन, मुर्गी पालन, बकरी पालन, इन तीनों से कितना पैसा कमा लेते हैं, महीने का बताएं या फिर साल का बताएं?
देखिए सर, इसमें कोई करेक्ट नहीं है, क्योंकि हम जो मुर्गी से पैसा कमा रहे हैं वही बगल में इन्वेस्ट कर रहे हैं bakri पे। इसके लिए इसका कोई मतलब मायने नहीं है। जो भी खर्चा निकलता है उसमें से इसमें खर्चा हो जा रहा है। अब इसमें ज़्यादा प्रॉफिट मतलब करेक्ट नहीं मालूम है।
एक मोटा मोटी हमारे दर्शकों को बता दीजिए कुछ।
मोटा मोटी वही मान के चलिए, सब कुछ काट पीट के बचत वही 15 से 20 हज़ार है अभी, क्योंकि ज़्यादा पैसे उसी पे इन्वेस्ट हो जा रहा है बगल में।
अच्छा, 15 से 20 हजार रुपये आपके अपने जो घर में है वो बचत आपका आ रहा है।
जी जी
उसके बाद जो है इसमें जो होता है उसमें इन्वेस्ट करते जाते हैं अपना, इसी काम को आप आगे बढ़ा रहे हैं, विस्तार पूर्वक ले जाने का आपका योजना है।
जी। आने वाले समय में पर डे का 1000 अंडे का एक्चुअली लगाएंगे, ताकि मतलब हम पर डे 250-300 अंडे हमारे हों, तीसरे दिन हम 1000 अंडे लगा सकें और तीसरे दिन बच्चे निकलें।
जी।
और मेन चीज़ है bakri पे, तो उसको हम ले जाएंगे 60 प्लस ले जाएंगे।
60 प्लस ले जाने का आपका योजना है।
जी
अच्छा, अभी आप हैचरी भी लगाए हुए हैं क्या?
जी, हम हैचरी भी लगाए हुए हैं, हमारे बस पास में घर है हमारा गांव में, यहाँ पे लाइट का सिस्टम नहीं था, इसके लिए वहाँ पे हैचरी लगाए हुए हैं, हमारा हैचरी है।
हम तो देख रहे हैं कि यहाँ पे आप सोलर पैनल लगाए हुए हैं, तो सोलर पैनल से सर क्या आपको बिजली मिल रहा है यहाँ पे? फार्म का जो पूरा जो बिजली का खपत है वो मिल पा रहा है कि नहीं?
सोलर पैनल हम लगाए हैं, सोलर पंप है सर, जिससे हमारा पानी चल रहा है तालाब में, और बाकी जो हमारा लाइट का सोलर है वो अपने सेट पे लगाए हुए हैं, जो हमारा लाइट का काम होता रहता है।
जी। जितना ऊर्जा का खपत आपके फार्म पे है उतना मिल पा रहा है यहाँ से।
जी।
अच्छा, बिजली का अलग से यहाँ पे व्यवस्था नहीं किया गया है क्या?
अभी तक अभी बाहर से खंभा नहीं आ पाया बिजली का, बिजली काफ़ी यहाँ से दूर है, इसके लिए हम लोग सोलर अपना लगाए हुए हैं।
जी।
और कोई भी किसान अगर बिजली नहीं है तो छोटा सोलर लगा करके अपना फार्म में लाइट का जो भी छोटा डीसी फैन है उसे लगा कर अपना काम शुरू कर सकते हैं।
कर सकते हैं। अच्छा।
लाइट का कोई खास वो नहीं है, अपना पैनल से भी लाइट ला सकते हैं।
अच्छा सर, ये जो मछली पालन आप किए हुए हैं, मछली इसमें कौन सा डाले हुए हैं?
इसमें हम सर डाले हैं ग्रास है और थोड़ा भाकुर है, चाइना रो डाले हुए थोड़ा।
तो इसमें ज़्यादा समस्या देखने, रोग वगैरह देखने को मिला रहा है, बीमारी वगैरह देखने को मिल रहा है कि मुर्गी पालन में दिख रहा है कि बकरी पालन में दिख रहा है सर?
बीमारी तो सर आप साफ सफाई और ध्यान देंगे तो किसी में नहीं है, क्योंकि मेन चीज़ है सफाई और साफ़ सफाई, साफ़ सुथरा रखना बहुत ज़रूरी है। बाकी इसमें कोई बीमारी नहीं आ रहा है।
बकरियां से संतुष्ट हैं? बकरी पालन से आप संतुष्ट हैं कि नहीं?
बकरी पालन से संतुष्ट हैं क्योंकि ठीक ठाक चल रहा है, ग्रोथ हो रहा है और बच्चे भी हमारे फार्म में आना शुरू हो गए हैं, इसके लिए संतुष्ट हैं।
सर बनाए हुए हैं, ये कितने जगह में आपका फार्म बना हुआ है?
फार्म है हमारा 100 बाई 22 का है जी,
100 बाई 22 का। अच्छा, इसमें 600 मुर्गियां हैं और बकरियां कितने हैं?
और प्लस 30।
30 बकरियां हैं। तो ये दोनों पार्टीशन वाइज किए हुए हैं, अलग अलग आप रखे हुए हैं ना?
हाँ।
दोनों को इकट्ठा आप नहीं रखे हुए हैं।
नहीं,
अच्छा, ये दोनों अलग अलग रखने में और इकट्ठा रखने में सर क्या क्या नुकसान है और क्या क्या फ़ायदा है, थोड़ा हमारे किसान भाइयों को बताएं सर।
एक ही में मुर्गा और बकरी रहेगा तो बकरी का जो कुटी है उसका घास है मुर्गी जा कर के गंदा कर देगी, इसीलिए हम दोनों को अलग अलग रखे हैं ताकि मतलब कचरा ना हो ज़्यादा, छांटी खराब ना हो।
खराब ना हो, किस तरीके का परेशानी नहीं हो। अच्छा, और कोई बकरी पालन में और कोई बड़ा नस्ल रखने का आपका योजना है क्या?
बकरी पालन में अभी तो ब्लैक बंगाल पे काम कर रहे हैं, 2 ब्रीडर हम लाए हुए हैं जो बढ़िया ब्रीडर है, उसी से हम अपना क्रॉस ब्रीड पे काम करेंगे।
क्या क्या खान पान का मैनेजमेंट है, थोड़ा समझाइए किसान भाइयों को।
खान पान में बकरी के लिए सबसे मूल चीज़ हमारा हरा चारा है, जो बगल में बहुत ज़्यादा लगाए हुए हैं, हरा चारा देते हैं और सुबह शाम उसको जो भी उसका चोकर है, दाल का दरिया है, चुन्नी है, गेहूँ वगैरह हम देते रहते हैं हमेशा।
हरा चारा में कौन सा नेपियर घास लगाए हुए हैं, क्या लगाए हुए हैं?
हरा चारे में हमारा जनेर है और कर्मी घास है।
इधर हम देख रहे हैं कि इधर आप जो है इधर कुछ कमरे वगैरह बनवाए हुए हैं, तो ये किस लिए बनवाए आप?
ये हमारा कमरा सर, एक तो हमारा गोदाम है जिसमें हम दवा और दाना रखे हुए हैं, दूसरा हमारा ब्रूडिंग रूम है जिसमें हम जैसे मान के चलिए अगर बच्चे हमारे निकले हैं घर से और उसी दिन नहीं किसी को देना है, अगर 2-4 दिन बाद देना है तो उसे हम ब्रूडिंग करके दे देते हैं, उसके लिए एक रूम बनाए हुए हैं और एक भूसा रूम है।
जी।
और ये बीच में जो टीना डाले हुए हैं इसमें आराम करने के लिए यहाँ सब।
उसमें आराम करने के लिए आप बनाए हुए हैं।
जी।
कम खर्च में करना चाहे तो आपका अनुभव क्या कहता है, किस तरीके से करें?
अगर कम खर्च में करना चाहते हैं तो कोई छोटी जगह बनाएं, कोई बहुत बड़ा शेड और फार्म बनाने का ज़रूरत नहीं है। और गांव से अगल बगल में सभी मतलब ब्लैक बंगाल बकरियां लें, जो मतलब काफ़ी बच्चे देते हैं, सब 2 बच्चे 3 बच्चे हमेशा देंगे और बच्चे भी जल्द बढ़ेंगे। और छोटे पैमाने से 10 बकरी, 8 बकरी, 20 बकरी से काम शुरू कर सकते हैं।
काम शुरू कर सकते हैं और इसके हिसाब से फिर धीरे धीरे जिस तरीके से उनका फॉर्म बढ़ेगा।
जी। ऑटोमेटिक वो बकरी ऑटोमेटिक वो बढ़ता जाएगा, आपको बढ़ाना नहीं है। एक बार आप 20 बकरी लाएँ या 10 बकरी लाएँ, उसका अच्छे से देख रेख करेंगे तो ऑटोमेटिक उससे बढ़ता जाएगा आपका।
आपको क्या लगता है किसानों के लिए ये बकरियां जो है एक उनके लिए बैंक हो सकता है या नहीं हो सकता है?
बिल्कुल हो सकता है।
क्या?
एक छोटा बैंक है, आप अपना मान के चलिए बकरी में इन्वेस्ट किए हैं, अपना जब भी चाहें सेल करने के लिए आप जिस तरह से बैंक पे जाते हैं उसी तरह से इसको सेल कर सकते हैं। सुबह में सोचे शाम तक सेल हो गई अपना, कोई दिक्कत नहीं है।
शाम तक आराम से आपके फर्म आपके हाथों में पैसा आ जाएगा, आ जाएगा ना?
हाँ, आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, आ जाता है।
चलिए बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत अच्छा लगा आपसे बातचीत करके। हमारे किसान भाइयों को इतने अच्छे तरीके से आप जानकारी दिए, इसके लिए तहे दिल से धन्यवाद। दोस्तों ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आपका कोई सुझाव रह गया होगा तो हमारे कमेंट बॉक्स में बेहिचक लिख सकते हैं, उसका जवाब हम अगले वीडियो में लेकर के आने का प्रयास करेंगे। फिर किसी और वीडियो में एक नई जानकारी के साथ किसी नए किसान के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।